हेलो फ्रेंड्स, क्या आपका वज़न बहुत ज़्यादा है और आप अपना वज़न कम करना चाहती हैं? आपकी अभी डिलीवरी हुई है और वज़न बढ़ चुका है, और यदि आप कहीं पे स्टडी के टाइम पर या और किसी कारणवश आपका वज़न जो नॉर्मल से ज़्यादा है, या हो सकता है कि अभी आपकी शादी होने जा रही है और आप चाहते हैं कि आपका वज़न कम हो जाए, तो मैं DrSushilaSaini gynaecologist and obstetrician आज आपसे ये शेयर करने जा रही हूँ कि आखिर आप अपना वज़न कंट्रोल में कैसे रखिए या बढ़ गया है तो उसे कम कैसे किया जाए। कंसेप्ट दिमाग में ये बिठाना है कि आखिर हमारा नॉर्मली वज़न कितना होना चाहिए। तो जो नॉर्मल वज़न कैलकुलेट करने का सबसे सीधा तरीका है कि जितनी भी आपकी हाइट है, यानी कि सेंटीमीटर में हाइट है, यानी कि जैसे मेरी हाइट 165 सेंटीमीटर यानी कि 165 सेंटीमीटर है, तो जो मेरा आइडियल वज़न है वो 65 किलो के आसपास यानी 65 केजी के आसपास होना चाहिए। यानी कि आपकी जो सेंटीमीटर में हाइट है यदि उसमें से आप 100 माइनस कर देती हैं तो डेफिनेटली जो रिज़ल्ट आता है वो आपका एक एवरेज वेट आता है। 165 में से 100 माइनस करने के बाद 65 आता है, जो कि मेरा नॉर्मल वज़न होना चाहिए। इसके अलावा जो स्टैंडर्ड तरीका है वो आपका बीएमआई से निकलता है। तो बीएमआई का एक कैलकुलेटर होता है या फार्मूला होता है कि जितना आपका वज़न है उसको आप मीटर के अंदर आपकी हाइट का दो बार उसको डिवाइड कर दीजिए, यानी कि वेट अपॉन हाइट का स्क्वायर। तो ये एक फार्मूला है। वैसे आपको मोबाइल के अंदर बीएमआई कैलकुलेटर मिल जाएगा जिसमें आप अपना वेट और अपना हाइट मीटर के अंदर डाल देंगी तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। तो 18 से 25 के अंदर यदि आपका बीएमआई आता है तो वो नॉर्मल कैलकुलेट होता है, 18 से नीचे आता है तो आपका कम हो जाता है और 25 के ऊपर आता है तो यानी कि आप ओवरवेट होते हैं। तो 25 से 30 तक आप ओवरवेट हैं और 30 के ऊपर आप ओबीज कैटेगरी में आ जाते हैं और 35 के ऊपर सीवियरली ओबीज कैटेगरी होती है जहाँ की आपको वास्तव में किसी सर्जरी की रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो हमें टारगेट ये रखना है कि हमारा जो वेट है 18 से 25 के बीच में रहना चाहिए। अब उसका यदि आपको लग रहा है कि आपका वेट कैलकुलेशन के बाद 25 के ऊपर जा रहा है, यानी कि बीएमआई आपका बढ़ा हुआ आ रहा है और आप ओवरवेट की कैटेगरी में आ रही हैं, तो फिर आपको कुछ तो मेजर्स लेने चाहिए। और यदि आप अगर मेजर्स लेती हैं तो डेफिनेटली ये आपको लाइफ लॉन्ग फ़ायदा करेंगे, क्योंकि जब भी, भी मोटापा होता है, ओबेसिटी होती है, तो बहुत सारी चीज़ें बिन बुलाए आ जाती है, जैसे कि डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, जोड़ों का दर्द है। इसके अलावा जैसे कि प्रेगनेंसी नहीं होने में दिक्कत होना और प्रेगनेंसी होने के बाद डिलीवरी में भी काफ़ी दिक्कत आना, और इसके साथ ही साथ महीने भी इरेगुलर हो जाते हैं, पीसीओडी भी डेवलप हो जाता है, और कई बार पीसीओडी की लड़कियां होती हैं वो काफ़ी ओबीज भी होती हैं, तो ये वाइसे वर्सा होता है। ये जो बिन बुलाए मेहमान साथ में आ जाते हैं ओबेसिटी के यानी मोटापे के, वो हमें नहीं बुलाने हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हमारी लाइफ को अफेक्ट करते हैं। क्योंकि यदि बीपी काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है तो ये डेफिनेटली आपके हार्ट पे भी इफेक्ट पड़ता है। आपका डायबिटीज़ के कारण आपको खाने पीने में समस्या हो सकती है, जोड़ों के दर्द के कारण आप चल फिर नहीं पाते हैं और चल फिर नहीं पाने के कारण आपका वज़न और बढ़ जाता है और वज़न और बढ़ने के कारण आपका जोड़ों में तकलीफ बढ़ जाता है। तो एक विशियस साइकिल डेवलप हो जाता है जो आपकी लाइफ की जो लॉन्गेटिविटी है, यानी कि आपके जो जीवन जीने की उम्र है, उसको 10 से 15 साल तक कम कर सकता है। तो यदि आप अच्छा हेल्दी और लंबा जीना चाहते हैं तो आपको वज़न कम करने की तरफ ध्यान देना पड़ेगा। वज़न कम करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि अपना लाइफस्टाइल सुधारना। अब लाइफस्टाइल एक दिन में तो नहीं सुधारा जा सकता। हम ये कहें कि आज की तारीख में कल के कल के दिन सब कुछ एकदम से नॉर्मल हो जाएगा तो नहीं हो सकता। आप ग्रेजुअली कोशिश कर सकते हैं। तो आप ग्रेजुअली थोड़ा चलना फिरना ऐड कीजिए। जैसे कि हम बोलते हैं कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट आता है डाइट, एक्सरसाइज एंड आपका मेंटली सोच। तो ये दोनों तीनों चीज़ें अगर आप अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करती हैं तो डेफिनेटली आपको फ़र्क मिलेगा। तो सबसे पहले तो है मेंटल मेकअप। यदि आप ये डिसाइड कर लेती हैं कि हाँ कि मुझे इतना वज़न कम करना है, कि जैसे कि आपका वज़न अगर 75 केजी और आपको 65 केजी पर आना है, यानी कि आपको 10 किलो वज़न कम करना है, तो एक उसकी स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी। एक दिन में एक साथ 10 किलो वज़न कम नहीं किया जा सकता। लेकिन यदि आप हर महीने 1 किलो वज़न कम करती हैं तो डेफिनेटली 10 महीने में जाके आपका 10 किलो वज़न कम हो जाएगा। अब 1 किलो एक महीने में कम करने का मतलब है कि आपको हफ्ते के अंदर 250 ग्राम वज़न कम करना है। तो एक हफ्ते में 250 ग्राम वज़न कम करना बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ये आराम से किया जा सकता है। लेकिन इसको करने के लिए आपको डेली मॉनिटरिंग रखनी पड़ेगी, यानी कि आपको एक चार्ट बनाना पड़ेगा, एक शीट बनानी पड़ेगी जिस पर डेली आप अपना वेट मॉनिटर करेंगी कि हाँ आज मेरा वेट इतना था, कल मेरा इतना, तो वो बढ़ने की जगह एटलीस्ट स्टेबल रहना चाहिए या 150 ग्राम कम होना चाहिए। अगर 100 ग्राम या 50 ग्राम भी कम होता है तो 5 दिन में जाके आपका 250 ग्राम वज़न कम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एक स्ट्रैटेजी बनाकर अपने वेट को अप्रोच कर सकती हैं। इसको अप्रोच में लाने के लिए आपको डाइट और एक्सरसाइज दोनों चीज़ों पर ध्यान देना पड़ेगा। अब डाइट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको अपनी कैलोरीज एडजस्ट करानी पड़ेगी कि आप कितनी कैलोरीज अभी खाती हैं। तो 2 से 3 दिन की डाइट आपको चार्ट आउट करनी पड़ेगी। अपने मोबाइल में बहुत सारे ऐप्स ऐसे अवेलेबल हैं जिनमें कि आप अपनी डाइट डालकर आप चेक कर सकती हैं कि एग्जैक्टली आपकी डाइट में कितनी कैलोरीज जा रही हैं। यदि आपकी डाइट में 2500 कैलोरीज जा रही हैं और आप वज़न घटाना चाहती हैं तो उसको कम से कम आपको 200-300 कैलोरीज कम करनी पड़ेगी। तो जैसे ही आप डाइट में थोड़ी सी कैलोरीज कम करेंगी तो आपको फ़र्क दिखने लग जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी जो नॉर्मल डाइट है उसको चार्ट आउट कीजिए 3-4 दिन 5 दिन की, फिर उसके हिसाब से आप उसमें वो ये देखना पड़ेगा कि एग्जैक्टली आप क्या-क्या खा रही हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि कैलोरीज तो हमने कम कर ली है, लेकिन अगर हमने डाइट का मैक्रो चेंज नहीं किया, मैक्रो यानी कि अगर हम कार्बोहाइड्रेट और फैट ज़्यादा ले रहे हैं और प्रोटीन कम ले रहे हैं तो डेफिनेटली इफेक्ट जल्दी नहीं आता है। तो इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको कार्बोहाइड्रेट कंटेंट कम करके प्रोटीन का कंटेंट बढ़ाना पड़ेगा। अब हम सब जानते हैं कि प्रोटीन किस किसमें होता है, दूध में होता है, दही में होता है, इसके अलावा जितने भी बीन्स आती हैं यानी कि दालें होती हैं उनमें, अंडे में, पनीर में, सोयाबीन में, बेसन में, इन सब चीज़ों में काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है। इसके अलावा आप प्रोटीन पाउडर भी यूज़ कर सकती हैं। एटलीस्ट आप 25 से 30 ग्राम प्रोटीन पाउडर ले लीजिए, जिससे कि आपको इतना प्रोटीन मिल जाए और उसके साथ ही आप डाइट में चेंज कर सकती हैं। यदि आप चावल खाते हैं तो चावल को थोड़ा कम किया जा सकता है, उसको खिचड़ी के रूप में बनाया जा सकता है कि चावल के साथ आप दाल मिला के खा लीजिए, या फिर जो रोटियां आप खाती हैं तो रोटी के अंदर आप सोयाबीन और बेसन मिलाकर आप रोटी बना सकती हैं, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी एंड सिक्सटी, साठ ग्राम आटा, बीस ग्राम सोयाबीन और बीस ग्राम बेसन, इस तरीके से मिलाकर आप फोर्टी ग्राम एटलीस्ट आप प्रोटीन वाला पार्ट उसमें ऐड कर सकती हैं। सब्जियां आप ले ज़्यादा ले सकती हैं, सलाद आप ज़्यादा खा सकती हैं, पीनट्स आप खा सकती हैं, पीनट बटर आप ले सकती हैं। तो यदि आप थोड़ा सा सर्च करेंगी इंटरनेट पर तो आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिल जाएगी जो प्रोटीन रिच होती हैं और जिनसे कि आप अपनी डाइट बना सकते हैं। जैसे ही आप डाइट को थोड़ा चेंज करती हैं तो आपको रिज़ल्ट मिलने लगेगा। और डाइट के साथ साथ आप यदि कुछ भी नहीं कर सकती तो एटलीस्ट आप टेन थाउजेंड स्टेप्स एक दिन में ज़रूर ऐड कर लीजिए। टेन थाउजेंड स्टेप्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। टेन थाउजेंड स्टेप्स करने से आपका मेटाबॉलिज्म एक्टिवेट होता है। आप टेन थाउजेंड स्टेप एक साथ अगर आप नहीं कर सकते तो दिन में दो या तीन बार के आप उसमें ब्रेक में कर सकते हैं कि तीन हज़ार सुबह किए, तीन हज़ार शाम को किए, तीन हज़ार दोपहर में किए, या पाँच पाँच हज़ार मॉर्निंग इवनिंग आप डिवाइड कर सकती हैं। और जब आप एक्सरसाइज करने, जब आप वॉक के लिए जाती हैं तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा कोई म्यूज़िक सुन सकती हैं, कोई अच्छी ऑडियो बुक सुन सकती हैं जिसमें कि आप किसी डाइटिशियन की लेक्चर सुन सकती हैं या किसी मोटिवेशनल लेक्चर सुन सकती हैं, जिससे कि आपका मेंटल लेवल बूस्टअप बना रहे। और डाइटिशियन को सुनने से आपको ये पता चलेगा कि एग्जैक्टली आपको अपने मैक्रोज कैसे सेट करने हैं, क्योंकि इसके लिए तो आपको थोड़ी सी नॉलेज लगेगी। तो या तो आप कोई डाइटिशियन हायर कर लीजिए जो कि आपको मैक्रोज सेट करके दे दे कि आपको क्या क्या और कितनी मात्रा में खाना है। और धीरे धीरे आप ग्रेजुअली अगर चेंज लाते हैं तो डेफिनेटली आप साल भर के अंदर अपना टारगेट अचीव कर सकती हैं। लेकिन यदि आप सोचें कि नहीं मुझे एक महीने में दस किलो वज़न कम करना है तो वो पॉसिबल नहीं हो पाता। और एज ए मेडिकल एडवाइज़र हम ये एडवाइस भी नहीं करते कि ड्रास्टिकली आपको एक साथ वज़न कम करना चाहिए, क्योंकि उसका शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है, उससे आपको लंग्स में, हार्ट्स में डैमेज हो सकता है, तो वो आपको एडवाइजेबल नहीं है। हमेशा ग्रेजुअल डिक्रीज़ ही किया जाता है और धीरे धीरे ही चेंज संभव है, क्योंकि हमें ऐसा चेंज लाना है जो कि परमानेंट रहे। आज एक दिन करके अगले दो दिन नहीं करें, ऐसा नहीं। जितना हमसे हो सकता है, हो सकता है कि हमसे टेन थाउजेंड स्टेप्स पहले दिन नहीं चले जाएं, तो हम एक स्मार्ट वॉच के अंदर ये रिकॉर्ड कर सकते हैं कि हम एक दिन में कितने स्टेप्स चल रहे हैं। यदि आप रूटीनली तीन हज़ार स्टेप्स चल रहे हैं तो अगले दिन आप चार हज़ार का टारगेट कर लीजिए और उसके अगले दो से तीन दिन के बाद आप पाँच हज़ार का टारगेट कर सकती हैं। तो ऐसे आप ग्रेजुअली एक महीने के अंदर अगर आप पाँच पाँच सौ स्टेप्स भी धीरे धीरे बढ़ाती हैं तो आप एक महीने के अंदर दस हज़ार स्टेप्स पे आ सकती हैं।
और जैसे आप दस हज़ार स्टेप्स पे आ जाती हैं तो डेफिनेटली आप उसके साथ में अब कुछ वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइजेज या कुछ दूसरी एक्सरसाइजेज आप साथ में एड ऑन कर सकती हैं। और डाइट को आपने कंट्रोल कर लिया है और आपने दिमाग में एकदम से सेट कर लिया कि हाँ मैं ये करके दिखाऊंगी, तो डेफिनेटली आप करके दिखा पाएंगी। और ये अचीवेबल गोल है, ऐसा नहीं है कि इसको अचीव नहीं किया जा सकता। बहुत से लोगों ने 25-25 किलो, 30-30 किलो बहुत सारा वज़न कम किया है, तो ये ईजिली पॉसिबल है। तो मैं समझती हूँ कि आज आपको ये समझ में आ गया कि वज़न कम करने के लिए आपको डाइट, एक्सरसाइज के साथ साथ आपको मेंटल लेवल यानी कि मेंटल स्टेमिना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि अब आप ठान लेती हैं कि आप कर लेंगी तो डेफिनेटली आप कर पाएंगी। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।